हेलो बच्चो, वी लुक अप के पार्ट एलेवन में आपका स्वागत है, अब पार्ट टेन तक हमने अलगए टाइब का वी लुक अप सिखा, अब वी लुक अप के पार्ट एलेवन में मैं एक कोशन ले के आया हूं, सबसे पहले हम डेटा को समय लेते हूं, और कोशन को आप से बुराँच प्रोड़क täँटीए और प्रााइज निकालना को और देखो मरे कहा है और नहीं से ब्राइज निकलना और देखो मेरा प्रोड़्ड कोर्ड़क काँ पह यह नहीं पर प्राइजियर पर्राइज आप ऑफ कोण मेरे النखेओ 상-यह find का formula निकालूँगा मैं लिखुआँ equals to find ठीक है मैंने find formula को अलिडी आपको समझा रखा है अब find किसका करना है find text करना मुझे इसको find करना है ठीक है अब मैं क्या करूँगा इसको साथ साथ मैं इसको lock कर दूँगा फिर बाद में दिक्कत होती है मैं इसको lock कर रहा हूँ ठीक है ये मेरा row column लोग हो गया बट मैं क्या करूँगा मुझे सिर्फ F column को lock करना है मैंने तीन बार प्रेस किया F4 को मैंने क्या किया सिर्फ F आले column को lock कर दिया row को lock नहीं किया क्यों क्यों क्योंकि मुझे vertical track करना है हर product ID के लिए जो product code के लिए मेरा F column common रहेगा तो मैंने क्या किया मैंने सिर्फ F column को lock किया बाकी rows को unlock किया मैंने तीन बार प्रेस किया था देखो दोबार दिखाता हूँ अगर मैं normally F4 करता हूँ row column दोने लोग हो गया दोबारा प्रेस किया यह मेरा row लोग हो गया यह मेरा column लोग हो गया और basically मुझे column ही lock करना है क्योंकि मुझे इसको vertical track करना है comma अब यह text find करना है किसमें से करना है मुझे इसमें से find करना है इसको भी F4 से हम इसमें भी vertical track करेंगे तो इसमें भी column को lock कर देंगे एक बर प्रेस किया, दो पर प्रेस किया, रोग, यह मेरा कॉलम लोग हो गया, ठीक है, कॉमा, अब मैने प्रेस किया, अब वन क्यों किया, मुझे, फर्स्ट प्रेस वाला मुझे टेक्स जाहिए, जो मुझे फाइंड करके देगा, और मैंने एब जसे बढं़ कर दिया और इंटर इसने मुझे इसकी पूसिए डिया निचिक कर यह आप देख कते हो जो मेरा यह कोड में यह कीजा और हिस्की पहला एंगे मुझे सारी प्लेसी सबता दी मतलब फाइंट फॉरम्ले मेरा किया दूएunted कोई number दे रहा है ठीक है मैंने find से क्या कोई नबर ले लिया अब suppose को जैसे मैं यहां से कुछ delete कर देता हूं जैसे मैंने यहां से a delete कर दिया और मैं यहां से match नहीं हो रहा तो इसने मुझे क्या बता दिया मैंको error रिशू कर दी, ठीक है, तो मैंने क्या किया, मैंने इसको ctrl z कर देता हूँ, मतलब ये मुझे इसमें से find करके दे रहा है, कहने का मतलब, और कोई ना कोई number find करके दे रहा है मुझे, अब उसके बाद मैंने क्या किया, यहां मैं लगाँगा if का formula, इससे आगे, मैंने का if, bracket को on किया, और end में आके मैंने क्या किया, ये number है, 0 से बढ़ा, मतलब ये मुझे find formula, मुझे कुछ ना कुछ find करके दे रहा है numbers को, और वो number मेरा 0 से बढ़ा है, मैंने condition चेक कर दी, अगर ये number बढ़ा है 0 से, तो मुझे comma करके क्या print करा देगा, value true में मुझे यही number प्रिंट करा कर देदेगा, ठीक है, इसको भी log कर लिते हैं, इसमें मेरा column लोग होगा, मैंने column को log कर दिया, ठीक है, बाद में मुझे फिर दिक्कत नहीं होगी, फिर अगर ये true में क्या आगा है, मतलब अगर ये value मेरी आएगी, 0 से बढ़ी होगी, तो मुझे क्या करेगा, a2, मतलब यही वाला मुझे sell, यही वाली value देदेगा, नहीं तो मुझे blank print करा देगा, ठीक है, और मैंने bracket को बंद कर दिया, और enter मार दिया, आप देख सकते हो, इसने मुझे वाई value प्रिंट करा दी, और इसको drag कर दिया, सारी मुझे वाई value को प्रिंट कर, क्योंकि सारी value मेरी 0 से बढ़ी थी, I hope आपको इतना समझ में आया होगा, आप उसके बाद मैं क्या करने वाला हूँ, अब मैं क्या करूँ, इसी पूरी value को, मैं पूरा look of value समझने वाला हूँ, इस से पहले मैं क्या लगा, मतलब यह पूरा जो है, इसको मैं look of value समझ लिए लिए, कैसे, मैं आगर लगा दूँगा, we look up, अब यह क्या, इसको मैं क्या लगा, इस पूरी को क्या लगा, मैं look of value ले रहा हूँ, ठीक है, कॉमा, अब table का है मेरी, यह मेरी पूरी table लेग, मैंने table को select कर लिया, कर लिया, और F4 से lock कर लिया, ठीक है, साथ साथ लोग करों, बाद में दिक्कत होती है, फिर, कॉमा, अब मैं यहाँ पे, मेरा column कौन सा है, column number 2 है, ठीक है, फिर, product ID मेरा column 3 है, प्राइस मेरा, फिर, मुझे बार पर column number चेंज करना पड़ेगा, तो इसलिए मैं यहाँ, column का formula यूज़ कर रहा हूँ, ठीक है, मैंने column का formula यूज़ किया, अब मैं कौन से column पे formula लगा रहा हूँगे, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, column number 7 पे, यह column मुझे का answer देगा, column number 7 निकाल के देगा answer, अब मुझे चाहिए कौन सा column, मुझे ब्रांच मेरा कि इस पे column number 2 पे है, तो मैं 7 में से minus कर दूँगा, और 5 तो मेरा, यह इसका look up, column index number मेरा automatically 2 आ जाएगा, comma 0 कर दिया, exact match के लिए, और मैंने bracket को बंद कर दिया, और मैंने इसके बाद enter मार दिया, आप देख सकते हो, इसने मुझे डेली निकाल के देदिया, और मैंने यहांसे इसको track कर दिया, तो मेरे सारे ब्रांच निकाल के देदिया, अब बाएंचेस मैं किसे में इसको कोई delete करता हूँ, स्पोस्कोर में कोई भी हटाता हूँ यहासन, और तो में को क्या कर देगा, error शो कर देगा, अब इस error को कैसे remove करेंगे, मैंने आपको बताया था, यह error हम वी look up से remove करेंगे, कैसे, मैं आपको भी दिखाता हूँ, अब उसके बाद मैंने क्या control z कर दिया, यह मेरा, आप देख सकते हो, यह जो मेरा answer आया है, यह look up value है, मैं आपको select करके दिखाता हूँ, यह यहां से select होगी, और मैंने इसमें क्या कर दिया, F9 प्रेस किया, देखो, यह मेरी क्या की, पूरी look up value होगी, जो मैंने वापीस वो value निकाल के दिखाई थी, इफ फॉर्मले से, फाइंड और इफ से, तो इसको मैंने क्या मान लिया, पूरा look up value मान लिया, look up value, table array, column का formula लगाया, column का नमबर निकालने के लिए, और मैंने जीरो प्रेस किया, accept match के लिए, ctrl z कर दिया, और enter मार दिया, आप इसको मैं यहां से, drag कर देता हूँ, तो देख सकते मैंने सारी value की, और नीचे भी मैंने इसको, drag कर दिया, ठीक है, सारी मेरी value शो होगी, पूरा drag नहीं हुआ, यहां तक कर दिया, ठीक है, अगर बाएंचाल, अब मैं value को चेंज कर दो, जैसे यहां से change कर दी, या कम कर दी, तो उसने क्या show कर दी, message show कर दी है, तो इसके लिए मैं क्या लगा हूँआ, यहां आगे, if error, मैंने लगा, if error, ठीक है, अब last में मैंने क्या कर दिया, if error कहाँ पर, last में आया मैं, कोमा, तो यहां क्या कर दिया, मतला वो value मिल गी, तो ठीक है, नहीं तो क्या है, यह invalid product ID है, आप यहां लिख दो, invalid ID लिख दो, नहीं लिख दो, आप कोई बात नहीं, invalid ID, ठीक है, blank भी print करा सकता हूँ, पर मैंने दे दिया, अगर product code मिलेगा, तो show करेगा, नहीं तो मुझे क्या बोलतेगा, invalid ID, enter मार दिया, और इसको मैं यहां से, drag कर लेता हूँ, ठीक है, और यहां से, ऐसे भी drag कर लेता हूँ, आप देख सकते हो, उसने मुझे मार शो कर दिया, अब में हाँ से कोई भी नावर बिलता है, अगर देख सकते हो, तो बता देगा, अब देखो, यह वाला code में को इसके अंदर नहीं मिला, enter मारा, तो उसने मुझे बता दि, invalid ID, पूरी उसने मुझे, इन्वाल, यूज किया, find मुझे क्या कर रहा है, कोई ना कोई नंबर दे रहा है, और मैंने find मुझे, कोई ना कोई नंबर निकाल कर दे रहा है, मैंने if से चेक किया, अगर वो नंबर जीरो से बड़ा है, तो मेरे को यही value, एटू वाली, मुझे को value प्रिंट करा कर दिखा देगा, ठीक है, और इस पूरे को मैंने look-up value ले लिया, ठीक है, बाकिवी look-up तो आपको यूज करना आते हैं, मैंने आपको समझा दिया, मिलते हैं, next video में, thank you.